नमस्कार साथियों, Rojgar Competition चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं आज आपके लिए एक और नई भर्ती का नोटिफिकेशन लेके आया हूँ, जिसका नोटिफिकेशन आप देख पा रहे हो। दोस्तों, सेंट्रल गवर्नमेंट की ये जॉब है, ऑल इंडिया मेल फीमेल सभी कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं। ट्वेल्थ पास ग्रेजुएशन कैंडिडेट्स के लिए वैकेंसीज है। दोस्तों, राष्ट्रीय विज्ञान संग्रहालय परिषद एन सी एस एम से वैकेंसी निकली है। संस्कृति मंत्रालय भारत सरकार का ये उपक्रम है। इसका विज्ञापन संख्या जो कि आप स्क्रीन पर देख रहे हो तीन दो हज़ार इक्कीस इसका विज्ञापन संख्या है। दोस्तों, इसके दो विज्ञापन जारी किए गए हैं जो आप स्क्रीन पर से हो रहा है। चार दो हज़ार इक्कीस एक विज्ञापन इसका वो निकाला गया है। केंद्रीय अनुसंधान प्रशिक्षण प्रयोगशाला में दोस्तों ये वैकेंसीज निकली है। किन किन पदों पे वैकेंसीज है, साथ ही दोस्तों इसकी क्या क्वालिफिकेशन है, क्या पात्रता है, आप इसकी ऑनलाइन आवेदन कैसे और कब कर सकते हो, संपूर्ण जानकारी आपको इस चैनल पे मिलने वाली है। गवर्नमेंट जॉब से जुड़ी हर अपडेट तुरंत पाने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों, ऑल इंडिया से जुड़ी हर अपडेट आपको सबसे पहले इस चैनल पे प्रोवाइड की जाती है। जो नोटिफिकेशन आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो साथियों, कार्यालय सहायक का पद है, ग्रेड थर्ड का ये पद है, अनारक्षित श्रेणी के लिए दोस्तों ये पद है, जनरल कैंडिडेट के लिए पद है। इसमें दोस्तों एज लिमिट जो रहने वाली पच्चीस ईयर तक के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट जो रहेगा नौ जुलाई दो हज़ार इक्कीस को आपकी एज काउंट की जाएगी। सैलरी पे लेवल टू की रहने वाली है। कनिष्ठ आशुलिपि का पद है, Junior Stenographer का एक पद है, अनारक्षित के लिए दोस्तों ये पद है। इसमें दोस्तों पे लेवल फोर की आपको सैलरी रहेगी, पच्चीस ईयर एज लिमिट है। साथ ही दोस्तों Technician ‘A’ के पद भी है, Carpenter के दो पद है, Sheet Metal का एक पद है, तीन पद अनारक्षित you are candidates इसमें अप्लाई कर सकते हैं। नौ जुलाई दो हज़ार इक्कीस तक आज आपकी एज दोस्तों मैक्सिमम पैंतीस ईयर तक के कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसमें दोस्तों आवेदन प्राप्त होने की अंतिम तिथि दी गई है। इसका संपूर्ण विज्ञापन मैं भी आपको इस वीडियो में दिखाने वाला हूं। दोस्तों जो नेक्स्ट वैकेंसी का नोटिफिकेशन निकला है, सेम डिपार्टमेंट से नोटिफिकेशन आउट हुआ है। कार्यालय सहायक ग्रेड थर्ड के दो पद है, अनारक्षित ये पद है, आवी के भुवनेश्वर इसका ऑफिस है, वहाँ से निकला है। साथ ही एक पद जो निकला है इसका सेंटर है डेकानाल में, वहाँ से एक पद निकला है। संपूर्ण नोटिफिकेशन जो कि साथियों आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो। इसमें दोस्तों जो इसके ऑनलाइन आवेदन है पंद्रह जून से स्टार्ट हो चुके हैं। इसकी लास्ट डेट है ऑनलाइन आवेदन करने की नौ जुलाई तक आप इसके ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। फीस पेमेंट आप ग्यारह जुलाई तक पे कर सकते हो। इसकी दोस्तों किन किन कैटेगरीज के पोस्ट है संपूर्ण जानकारी आप देख पा रहे हो। Office Assistant का ये पद है, जो ये वैकेंसीज है दोस्तों, इसका हेडक्वार्टर है दोस्तों National Council of Science Museum का दोस्तों कोलकाता में इसका हेडक्वार्टर है, वहाँ से वैकेंसी निकली है। Office Assistant ग्रेड थर्ड का एक पद है, अनरिजर्व के लिए पोस्ट है, जनरल कैंडिडेट्स के लिए पोस्ट है। इसकी सैलरी पे लेवल टू है दोस्तों। इसमें एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या मांगी गई है, हायर सेकेंडरी केवल ten plus two pass candidate इसमें अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही दोस्तों इसमें दस मिनट में आपको टाइपिंग स्पीड पैंतीस W P M English and तीस डब्ल्यू पी एम हिंदी में आपको टाइपिंग करनी है। दोस्तों इसमें टाइपिंग स्पीड मांगी गई है, केवल ट्वेल्थ पास कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही दोस्तों Junior Stenographer का एक पद है, इसके लिए भी candidate higher secondary twelfth pass intermediate candidate apply कर सकते हैं। इसमें शॉर्ट हैंड स्पीड मांगी गई है अस्सी डब्ल्यू पी एम की।
दोस्तों इस, इसमें जो Technician ‘A’ की पोस्ट है, इसमें दोस्तों पे लेवल टू सैलरी रहने वाली है। कोलकाता में आपको पोस्टिंग मिलने वाली है। इसमें क्वालिफिकेशन मांगा गया है, टेंथ पास कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, प्लस इसमें आईटीआई साथ में मांगी गई है। या दोस्तों इसमें आईटीआई नहीं हो तो आपके पास वन ईयर सर्टिफिकेट होना चाहिए, संबंधित ट्रेड में एक्सपीरियंस होना चाहिए। दोस्तों सॉरी दोस्तों, इसमें एक्सपीरियंस मांगा गया है। टू ईयर एक्सपीरियंस कैंडिडेट भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं, पच्चीस ईयर तक के कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों ये तीसरे नंबर की पोस्ट है जो कि ये Technician वाली पोस्ट है, इसमें पैंतीस ईयर तक के कैंडिडेट्स इसमें अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही में एज में रिलैक्स दिया गया है दोस्तों, S C S T O B C candidates इसमें आयु सीमा में रिलैक्स दिया गया है। एप्लीकेशन फ़ीस क्या रहने वाली है जो आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो, दो सौ रुपये पे करना है दोस्तों U R O B C candidates को। साथ ही किन किन कैटेगरीज को इसमें फ़ीस में छूट दी गई है, वुमेन कैंडिडेट्स महिलाएं इसमें फ्री में आवेदन कर सकती है। S C S T P W D ex serviceman candidates के लिए दोस्तों फ्री में आप आवेदन कर सकते हो। फीस का जो भुगतान करना है net banking, debit card, credit card से फीस पे करनी है। ग्यारह जुलाई तक इसकी फ़ीस पे कर सकते हो। साथियों जो इसकी संपूर्ण जानकारी इस नोटिफिकेशन में दी गई है, नोटिफिकेशन आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ ही इसके ऑनलाइन आवेदन का लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप डायरेक्ट वहां से क्लिक करके इसके ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। दोस्तों इस प्रकार की वैकेंसीज में बहुत कम आवेदन प्राप्त होते हैं, आप इन वैकेंसीज के लिए आवेदन जरूर करें। दोस्तों जो सेकंड वैकेंसीज रिलीज हुई है पंद्रह जून से इसकी आवेदन स्टार्ट हो चुके हैं। नौ जुलाई दोस्तों इसकी लास्ट डेट है, ग्यारह जुलाई तक आप फीस पेमेंट कर सकते हो। ये जो दोस्तों Office Assistant की वैकेंसी निकली है, भुवनेश्वर से वैकेंसी निकली है। साथ ही दोस्तों दो वैकेंसीज टोटल ये निकली है। इनमें दोस्तों क्या क्वालिफिकेशन रहेगी, टेन प्लस टू बारहवीं पास कैंडिडेट इनमें अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही टाइपिंग स्पीड इसमें दोस्तों अनिवार्य मांगी गई है। एप्लीकेशन फ़ीस रहेगी वही सेम प्रोसेस सारी रहने वाली है दोस्तों। इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप डायरेक्ट वहां से ऑनलाइन कर सकते हो। सभी गवर्नमेंट जॉब से जुड़ी अपडेट तुरंत पाने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों इस चैनल पे आपको सबसे पहले सटीक, फास्ट और वास्तविक जानकारी दी जाती है। धन्यवाद दोस्तों।